Hey guys, welcome to Abhinia auto vlogs. मेरा नाम है अभिषेक और आज मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि Automatic Car को आप manual mode में कैसे चला सकते हैं। मींस आप अपने हिसाब से कैसे manual mode की तरह यहां पर गियर ऑपरेट कर सकते हैं, वो मैं आपको आज इन डिटेल बताने वाला हूं। ये है मेरी मारुति की Dzire zxi Automatic, यानी कि इसके अंदर जो गियर बॉक्स आता है वो AMT gear box आता है, जिस टेक्नोलॉजी को कहते हैं AGS auto gear shift technology. यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस तरीके से इसका गियर का लेआउट है और यहाँ पर आर एन डी और मैनुअल जो आपको एम दिख रहा है वो है manual mode. एम के ऊपर आपको माइनस और एक नीचे की तरफ प्लस वाला सिंबल देखने के लिए मिल रहा होगा। इसका क्या यूज़ है मैं आपको पूरा अब बता देता हूँ। सो, सबसे पहले आप ये समझ लो कि ड्राइव मोड पर लाने के लिए आपको ब्रेक पेडल को प्रेस करना है और उसके बाद आपने इसको डी पर शिफ्ट करना है। अब जैसे मैंने इसको शिफ्ट किया, आप देख सकते हो कि कार के अंदर फर्स्ट गियर ऑटोमेटिक लग चुका है। यहाँ पर डी इस टाइम लिखा हुआ आ रहा है, जिसका मतलब है कि कार ऑटोमेटिक ट्रांसमिशंस के थ्रू चल रही है। ऑटोमेटिक, इसके अंदर मैं गियर खुद चेंज नहीं कर रहा हूँ, ऑटोमेटिक चेंज हो रहे हैं। अगर आपको इसको चेंज करना है manual mode में तो आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ से आपको इसको लेफ़्ट साइड पर शिफ्ट करना है, क्योंकि एम वाला जो सिंबल है आप यहाँ पर देख सकते हो वो लेफ़्ट साइड में है, जिसका मतलब है कि सिर्फ आपने गियर लीवर को लेफ़्ट साइड में शिफ्ट करना है, जिससे कि कार manual mode में चलना स्टार्ट हो जाएगी। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि फोर के साथ में लिखा हुआ है एम, जिसका मतलब है मैनुअल। सो इस टाइम कार manual mode में चल रही है और जो गियर्स हैं वो मैं अपने अकॉर्डिंग शिफ्ट यहाँ पर कर रहा हूँ। अब मैंने गियर को कम कर दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। और सबसे अच्छा फीचर है जो गियर्स हैं वो स्पीड के हिसाब से अपने आप कम होते हुए चले जाते हैं। Manual mode में भी आपको गियर्स कम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, स्पीड के अकॉर्डिंग अपने आप गियर्स कम होते हैं। अगर आपको इनको इंक्रीज़ करना है तो उसके लिए आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, जो कि एम के ऊपर माइनस और नीचे की साइड प्लस लिखा हुआ है। अगर आप इस लीवर को नीचे की साइड शिफ्ट करेंगे तो गियर इंक्रीज़ हो जाएंगे और अगर आप ऊपर की साइड शिफ्ट करेंगे तो वहाँ से गियर कम हो जाएंगे। अब मैं आपको इसको कर कर भी दिखा देता हूँ। मैंने इसको प्लस किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो गियर जो है वो इंक्रीज़ हो गया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि ब्लिंक कर रहा है। ब्लिंक इसीलिए कर रहा है क्योंकि जो स्पीड है कार की वो थर्ड गियर के अकॉर्डिंग नहीं है, इसलिए ये यहाँ पर ब्लिंक कर रहा है। अगर अब मैं इसको माइनस करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो गियर है वो कम हो रहे हैं। सो ये काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि आपको AGS के साथ यहाँ पर मिल जाता है। सो कुछ इस तरीके से आप इसके गियर्स को ऑपरेट कर सकते हो manual mode में। Automatic car को manual mode में कैसे ड्राइव करना मैंने आपको इन डिटेल बता दिया है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.